पूरे बिहार के लोगों को गर्मी सता रही है तो वहीं बीते दिन्याने के शुकरवार देरात राजधानी पटना में जमा जम भारिश देखने को मिली है मौसम बिभाग की तरफ से मौसम को लेकर लगातार अलट जारी किया जा रहा है मौसम बिभाग से मिली ज्यानकारी के अनुसार बिहार में मौसम काफी जादा कमजोर पड़ गया है और आने वाले दिनों में मौसम का हाल भी बदलने वाला है ऐसे में बिहार के किन-किन जिलों में बारिश को लेकर संभावनाय जताए गई है किन जिलों में बारिश हो सकती है आने वाले दिनों में मौसम का मिजास कैसा रहने वाला है ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताने वाले हैं बिहार में मौनसून दो हजार चौबिस की बात करें तो सिर्फ सिवान ही एक मातर जिला है जहां सामान से ज़्यादा बारिश हूई है बाकी जिले की बात करें तो यहां परिस्थती बहुत खराब है बाकी जिलों में अगर हम बात पटना समय दक्षिन बिहार के मौनसून की करें तो मौनसून ने इस वार लोगों को खूब छकाया है मौसम भाग के मुताबे पिछले 24 घंटे में भी मौनसून की गतिवीधी कमजोर ही रही है 12 जिलों में अब तक सामान से करीब 40% कम बारिश हुई है मौसम भाग की माने तो पटना समय जादा तर जिलों में इस हफते तक जमाजम बारिश होने की उम्मीद कम है पूरे बिहार की बात करें तो इस समय अब तक 451.4 मिली मीटर वर्शा होनी चाहिए थी लेकिन अभी तक 31% कम यानि की 311.9 मिली मीटर बारिश हुई है पटना मौसम भेग्यान केंद्र के मुताबक बिहार में 2-3 दिन के दोरान अधिक्तम तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है इसके बाद तापमान में थोड़ी गिरावट होगी बंगाल की खाड़ी के उतरी भाग में समूंदरी तल से 7.6 किलो मीटर एक चक्रवर्तिय परिश्यरन बना हुआ है जिसके दिशा पच्छमी की तरह बनी हुई है अगले दो से तीन दिन की अंदर इसकी वज़त से हल्गी से मध्यम वर्षा के पूर्वानुमान बताए गए है पटना मौसम विग्यान केंद्र ने अपडेट जारी किया है पटना मौसम विग्यान केंद्र की तरफ से उपरी वाले अपडेट के अनुसार एक अगस से राज़ानी पटना के अलावा भोशपूर, बकसर, भवववा, गया, जहानाबाद, रोहतास, और अंगाबाद, नवादा, शेकपूरा, नालंदा, लखी सराय, बेगु सराय, बाका, जमुई, मुगेर, भागर, पुर, खगडिया के अने के स्थानों पर बारि से परिशान है, ऐसे में आने वाले दिनों में मौसम का हाल क्या कुछ रहने वाला है, किनकिन जिलों में बारिश होने वाली है, हमने आपको इस वीडियो में सब खुशानकारी दी है, आने वाले दिनों में क्या कुछ अप्डेट जारी किया जाएगा, हम वो भी आप तक फिल्हाल के लिए आज के मौसम इतना है आपके जिले का मौसम का हाल कैसा है हमारे कमेंड बॉक्स में जरूर बताएं